एलो दोस्तों आपका स्वागत है मारे अपने यूट्यूब चैनल केमिकल टेक्निकल में एर मारे वेंटल इस्टेडीज का ये सिक्स लेक्चर होने बाला है इससे पहले बाले लेक्चर की हमने प्रोवाइड करा हैं अगर आपने नहीं देखे हैं तो जाकर के देख लीजिए तो ये आपके एक्जाम को देखे बहुत ही ज़्यादा इंपोडेंट है तो आप लोग इस वीडियो को सुरु सिले का एंड तक देखेएगा वीडियो को इसके मत करियेगा तो चलो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो तो जैसा कि आप लोगों को पता है ग्रीन हाउस फ हम तो आप लोगों को समझ में आया अब हम बात करते हैं फुरा फिकर से समझ लेते हैं कि जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारा सूर रहा है वहां से क्रड़े निकलती हैं सूर की जो तरंग दे क्रड़े आती हैं तो क्रड़े क्या है हमारे प्रतिवी पर आयाती है तो यही कारड है उसे green aspect कहते हैं और यह temperature में जब भरोड तरही होती है उसे हम global warming कहते हैं ठीक है यह global warming हम पिछले lectures में discussion कर चुके हैं ठीक है अब थोड़ा इसमें बढ़ लेते हैं थोड़ा थोड़ा topic आप लोगों को चैसे मैंने बताया वही है कि बायू मंडल में क्या है ब बढ़ जाता है ठीक है और यह गैस होती है उन्हें हम क्या कहते है green house कैसे कौन कौन सी co2 हो गई c4 हो गई जा आपकी green house गैसे हैं ठीक है इनके कारड क्या होता है मारी एक layer बनती है जैसे कि अभी मैंने समझाया था आप लोगों ठीक है वही layer क्या करती है प्रतिवी पर आने दरवाजे मोटर गाड़ी करकियों को कार करता है सूर जो सूर के प्रकास गोजनने से गोजनने देता है लेकिन उसमा को बापस जाने नहीं देता है यह क्या करता है कि हमारी जो करड़ें आ रही है तो करड़ों को तो बापस जाने देता है लेकिन जो करड़ों से उसमा जर दूर से करड़ें आती हैं उनको प्रत्वी पर तो आ जाती हैं लेकिन वह करड़ें बापस चली जाती हैं लेकिन उन से जो करड़ों से क्या होता है उसमा जर्रेट होती है वो बापस नहीं जा पाती है तो वही है ग्रीन हाउस फैक्ट और जो उसमा जर्रेट होती है उसमा ज कहते हैं वही इसमें यह समझाया गया है ठीक है तो आप लोगों को यह global farming अच्छे से समझ सौरी global farming थोड़ा सा concept था इसमें वह समझा दिया और Greenhouse अपको अच्छे से समझ में आया कि नहीं comment box में चरूल बताएगा और आप लोगों ने टेलिग्राम जोन नहीं किया है टेलिग्राम जोन हो जाएगा जैसा कि हम अपडेट्स करते हैं आप लोगों को तो most update आप लोगों के पास मिल जाए और आप लोगों सबसे पहले देख पाऊ ठीक है और आंगे इसमें क्या कह रहा है कि हमारे जो की आने वाले समय में हमारे जो की प्रतिवी का जो टेंपरिचर है उसमें दो से पांच डिग्री सेंटिग्रेट में ब्रद्धी होगी आने वाले समय में ठीक है तो ये उससे क्या होगा उससे हमारे हानी क्या होगी जो कि आपके ग्रेशियन फाल्स फाड़ है जो की बरप के पाढ़ है उनको पिगनना होगा पिगलेंगे वो तो बार आने की सम्भावना बढ़े जाएगी बार आने की सम्भावना बढ़ेगी तो हमारे उसके किनरे जो भी सम्मुथस्त्रट के किनारे किया है सहरी जो इलाकि वो क्या है उनको ने स्टोने की समभादना बढ़ जाएगी ठीडै के तो गिलोवर्न वारमिण यह बहुत ही हमकारच है ऊसे क्या होता है व्युम्य मौ हम बारि फ्लाइस टैंपरेश निंट करिए करड़े आ रही है लेकिन यह करड़े बापस तो जा रही है वह यह अपनी उस्मा को यहां पर छोड़ जा रही है उस्मा को छोड़ जाती है और अपन बापस एटमस्फिरे में चली जाती है तो यही कारड़ है गिरिनाउस फैक्ट का ठीक है तो यह पढ़ता है फैक्ट प्र अप्रज कर दो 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 हरते हैं